नाश्ते में सच में कुछ हेल्दी खाना है तो पोहे से आसान और पोहे से अच्छा टेस्ट में शायद कुछ नहीं। उसमें भी हरे मटर और आलू के बने हुए पोहे मिल जाए तो क्या बात है। और ये बहुत ही आसानी से घर पे झटपट बन जाने वाली ब्रेकफास्ट है तो फिर देर किस बात की, चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो हेल्दी पोहा बनाने के लिए हमें चाहिए एक बॉल हरा मटर, कुछ कड़ी पत्ते, दो आलू को मैंने कट करके रख लिए हैं, एक बड़ा प्याज को भी कट कर लेना है, दो हरी मिर्च कट कर लीजिए और दो बड़े टमाटर को भी कट करके रख लेना है। ढाई सौ ग्राम पोहा लिया है। तो चलिए आगे की प्रोसेस की ओर। इधर गैस पे मेरा ऑयल गर्म हो चुका है। अब डाल देते हैं राई, काला सरसों, फिर इसमें हरी मिर्च जो कट करके हमने रखा हुआ है वो डाल देते हैं और करी पत्ता। करी पत्ता को अच्छे से धो के पोंछ के डालिए, नहीं तो इससे पानी छिटकने का डर रहता है और इसका फ्लेवर करी पत्ता का बहुत ही अच्छा आता है पोहा में। जब ये इस तरह से अच्छे से पक जाए तो इसमें डाल देंगे प्याज डाल देना है। ये देखिए, इसको भी भून लेना है इस तरह से। अब इसमें डाल देंगे आलू और हरा मटर जो हमने रखा हुआ है वो, और इसे बस दो मिनट के लिए चलाएँगे, ज़्यादा नहीं। अब इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, इससे पोहे का कलर बहुत ही अच्छा आता है। नमक, ताकि ये सब गल जाए। थोड़े नमक बाद में पोहे में भी पड़ेंगे, इसलिए हिसाब से दीजिएगा। अब इसे चला लेते हैं। अब इसमें डाल देना है टमाटर। दो टमाटर मैंने कट करके रखा है वो डाल देती हूँ। टमाटर पूरी तरह ऑप्शनल है, आपकी इच्छा डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं, मगर इससे टेस्ट अच्छा आता है। तो इसे दो मिनट के लिए ढक देते हैं। इधर पोहे को मैं धो लेती हूँ और इसे छलनी में छान के रख लेती हूँ। ध्यान रहे पोहे को ज़्यादा देर धो के नहीं रखना है। तो अब देखिए सब्जी भी मेरा पक के रेडी हो चुका है। बहुत ही अच्छे से इसे बढ़िया से दो मिनट के लिए चला लेना है। टमाटर डालने के बाद इसका कलर बहुत ही अच्छा आ जाता है, ये देखिए। तो ये पूरी तरह सब्जी पक के रेडी हो चुका है। तो अब डाल देते हैं इसमें पोहा। सारे पोहे को डाल के अच्छे से मिला लेना है। इसको बढ़िया से मिलाने के बाद आप चाहें तो इसमें नींबू भी दे सकते हैं, इससे भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। मैं नहीं डाल रही हूँ, मैंने इसमें टमाटर डाल दिया है, थोड़ा खट्टा उससे हो जाता है। अब इसमें डाल दूँगी घी। घी का इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, तो घी ज़रूर डालें। घी डालने के बाद इसे अच्छे से मिला लेना है। तो अब हमारा पोहा बन के रेडी हो चुका है, तो इसे सर्व कर देते हैं। ये देखिए पोहे कितने खिले खिले बने हुए हैं ना। अब मैं इसमें डाल रही हूँ मूंगफली के कुछ दाने। ये बच्चों को बहुत ही पसंद आते हैं, इसलिए डाल रही हूँ और अच्छा लगता है। आप चाहें तो इसमें मूंगफली के दाने नहीं भी डाल सकते हैं। ये ऐसे ही हेल्दी ब्रेकफास्ट बन के रेडी हो गया और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो ये रेसिपी कैसा लगा ज़रूर बताइएगा।